नमस्कार साथियों, तो स्वागत करते हैं आपके अपने चैनल जिसका नाम है krackofficer. जी हाँ, आज फिर से मैं ला चुका हूं। इससे पहले मैं आपको गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल और गवर्नर ऑफ बंगाल वो करवा चुका हूं, ठीक है। सो modern india की बात कर रहा हूं मैं। सो अब लाया हूं आपके लिए गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया, ठीक है। इसमें क्या-क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, कौन-कौन इंपॉर्टेंट गवर्नर जनरल्स रहे हैं, उनको यहाँ पे कवर करेंगे और क्या-क्या उसके इंपॉर्टेंट इवेंट रहे हैं, ठीक है, उसको यहाँ पे हम देखते हैं। तो पहला है लॉर्ड विलियम बेंटिक, ठीक है, लॉर्ड विलियम बेंटिक। तो इसके बारे में मैं बता दूं, 1828 से 35 तक का इसका शासन था as a governor general of India, ठीक है। और अगर देखा जाए, कभी क्वेश्चन आता है first governor general of India कौन है, लॉर्ड विलियम बेंटिक। और लॉर्ड विलियम बेंटिक ही last governor general of Bengal भी है, ठीक है ना, क्योंकि last governor general of Bengal भी कौन है, लॉर्ड विलियम बेंटिक ही है, याद रखना, ठीक है। तो अब यहाँ पे आते हैं क्या-क्या इनके समय में, क्या-क्या इसके समय में इवेंट हुआ, जो इंपॉर्टेंट इवेंट, घटना महत्वपूर्ण रहे, उसको थोड़ा सा पॉइंट आउट कर लेते हैं, ठीक है। देखिए, ये फर्स्ट गवर्नर ऑफ मद्रास भी था, ठीक है, 1803 में, ठीक है। उसके बाद क्या-क्या हुआ देखिए, एबो, एबोलिश्ड सती प्रथा इन इंडिया 1829-30, सती प्रथा को बंद कर दिया गया इसके समय में, इसके कार्यकाल में, ठीक है। लॉ लाया ये सती प्रथा के ऊपर, एक्ट लाया जिसमें सती प्रथा को समाप्त कर दिया गया। इसमें राजा राम मोहन रॉय ने भी इनकी मदद करी थी इस एक्ट में। इस जो ब्रह्मो समाज के जो संस्थापक थे राजा राम मोहन रॉय, ठीक है, सो उन्होंने भी क्या करी थी, इसमें हेल्प करी थी ताकि ये सती प्रथा, सती सिस्टम को एबोलिश्ड कर दिया जाए, बंद कर दिया जाए, ठीक है। तो इसमें जो एक्ट आया इसमें सजा का प्रावधान रख दिया, अगर इसका कोई पालन नहीं करता है तो 10 साल की जेल, और भी इसमें कुछ नियम बनाए गए थे, ठीक है। सो दूसरा क्या है, एबोलिश्ड ठगी प्रथा, 1830 में ठगी प्रथा। अब मैं पहले ये बता दूं ये ठगी प्रथा क्या थी। ठग, आपको मैं एक, एक यहाँ पे अभी मैं एक वीडियो दिखा रहा हूं, पहले आप ये वीडियो देखिए, ठीक है। तो आपने देख ली एक मूवी का, मैंने यहाँ पे एक वीडियो डाला था। सो इस वीडियो में क्या मिला आपको, ठग, ठग्स ऑफ हिंदुस्तान। हाँ, ये फिल्म इन्हीं पे बनी है एक तरीके से, इन्हीं के कॉन्सेप्ट है, इन्हीं का आइडिया पे। पहले क्या होता था देखिए, एक तो पिंडारी मैंने आपको बताए गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल में, ठीक है ना। सो इसमें क्या है, ये इसमें ये ठग है, इधर वो पिंडारी डेक्कन साइड में होते थे, साउथ साइड में, ये नॉर्दर्न है, ठीक है ना, अवधि, नॉर्दर्न, ये इस रीजन में रहते थे। इनका मेन पेशा, मेन प्रमुख जो था वो लूटपाट करना, मार काट करना, राहगीरों को लूटना, उनका धन वसूलना, रुमाल लेके मुंह दबा देना, गला घोट देना। तो ये एक इनकी टेक्निक थी अपनी, ठीक है। और जब इसका शासन हुआ लॉर्ड विलियम बेंटिक का as a governor general of India, ठीक है, सो इस प्रथा को समाप्त करने के लिए एक डिपार्टमेंट बनाया गया, ठग्स एंड डकैती डिपार्टमेंट, ठग्स एंड डकैती डिपार्टमेंट। सो उसके अंदर कर्नल स्लीमैन को अपॉइंट किया गया एज ए सुपरिटेंडेंट, ठीक है। सो फिर क्या हुआ, इसमें जब अपॉइंट इसको किया गया कैप्टन स्लीमैन को, कर्नल स्लीमैन को, ठीक है, तो इनमें उन्होंने इसका जो एक कारण था वो निकाला कि किस तरीके से ये ठगी सिस्टम को बंद करा जाए। तो उसके लिए जो ठग्स थे स्पेशली उनके बच्चे, सो उसके लिए कारखाने वगैरह की व्यवस्था देखी ताकि वो कोई काम धंधा में अगर बिजी रहेंगे, पैसे की कमी नहीं होगी, सो इस तरीके का काम नहीं होगा। और बाकी कईयों को पकड़ के जेल भी हुई, सजा भी दी गई, ठीक है। सो जबलपुर में क्या हुआ, एक कारखाना है जिसमें कई इन लोग को क्या फैक्ट्री खोल दी गई इन लोग के लिए, ठग्स के लिए, ताकि वो काम काज इनके बच्चे वगैरह सीखें, जिसमें दरी कारखाना, आज भी दरी खाना नाम से वो जगह फेमस है, ठीक है। तो वहां पे दरी का काम उनको सिखाया जाता था, तो दरी खाना नाम से आज भी जबलपुर में वो जगह फेमस है, ठीक है। सो ये रहे ठगी प्रथा। तो इस तरीके का वो सिस्टम था, ठीक है। कमाने नहीं मिल रहा है तो लूट लेते हैं, मार लेते हैं, काट लेते हैं, वो उनका धंधा ही ये था, ठीक है। और वहां पिंडारी तो वो अलग थे, आप समझ रहे, काम देखो पिंडारी भी यही करते थे, लेकिन वो एक योद्धा की श्रेणी में आते थे। मैं आपको बता दूं, वो एक योद्धा की श्रेणी में आते थे। हाँ, ये भी इनकी भी अपनी सेना थी, ये भी अपने टेक्निक से, टैक्टिक्स से, ठीक है। पिंडारी वहां ऐसे आपके संगी घूम रहे हैं और छुपे रहेंगे, आपको कभी महसूस भी नहीं होगा हाँ ये पिंडारी है, ठीक है ना। और उनकी एक वॉर की स्ट्रेटेजी अलग ही थी, ठीक है। सो ये रहा ठग प्रथा, तो इसको एबोलिश कर दिया गया, समाप्त कर दिया गया, इस पे एक्ट लाया गया, ठीक है। उसके बाद next, English education was the medium 1835 में। देखो मैं ये बता दूं, इसको बताने से पहले देखिए क्या हुआ था, ब्रिटिश ने क्या सोच रहा, ये ब्रिटिश इंडिया एजुकेशन जो पॉलिसी लाए थे ब्रिटिश इंडिया के लिए, ठीक है। सो ब्रिटिश इंडिया के लिए, मतलब इंडिया के लिए अंग्रेजों ने क्या एक एजुकेशन पॉलिसी लाने का सोचा। कारण क्या था कि इंडियंस को इंग्लिश उतनी आती नहीं थी, और जब इंडिया में शासन करना है तो इंडियन को क्या करना पड़ेगा, देखो हम तो उनकी भाषा सीख जाएंगे, सीख गए, लेकिन उन्हें भी हमारी भाषा आनी चाहिए।
कम्युनिकेशन क्या होना चाहिए, दोनों तरफा होना चाहिए। तो उसके लिए उन्होंने सोचा इनको इंग्लिश भी सिखाया जाए, एजुकेशन इंग्लिश सिखाया जाए, और उसके लिए कुछ विशेष वर्ग के कुछ लोगों को सिखाया जाए, ना कि सबको। बात कर रहा हूं मैकाले मिनट की, जब रिपोर्ट आई उसमें मैकाले ने ये कहा कि इंग्लिश जो सिखाई जाएगी सबको नहीं, कुछ विशेष वर्ग विशेष लोग हैं उनको इंग्लिश सिखाई जाएगी, और वो विशेष वर्ग विशेष लोग क्या करेंगे, आगे दूसरे लोगों को सिखाएंगे जाएंगे। सो इस थ्योरी को नाम दिया, इस पॉलिसी को नाम दिया गया डाउनवर्ड फिल्टरेशन पॉलिसी या मैकालेज मिनट्स। मैकाले को बुलाया गया था, वो लॉर्ड विलियम बेंटिक नहीं, ये थे कौन, एक पॉलिटिशियन थे, एक हिस्टोरियन थे, ठीक है। सो इन्होंने ये रिपोर्ट पेश करी कि एजुकेशन जो पॉलिसी इंडिया में बनाई जाएगी, क्योंकि मत अलग-अलग आ रहे थे, इसका मानना सिर्फ था यूरोपियन या वेस्टर्न कल्चर या इंग्लिश लैंग्वेज ही ज्यादा प्रिफर करी जाएगी, उसी को ज्यादा ऊपरी माना जा रहा था। लेकिन कुछ वर्ग ऐसे थे जो नहीं, क्लासिकल लैंग्वेज, पर्शियन, संस्कृत, इनको भी ज्यादा कह रहे थे कि स्कूल में इनको भी पढ़ाया जाए, ठीक है ना। और कुछ और थे जो कह रहे थे हिंदी, ठीक है, इन सबको भी पढ़ाया जाए। तो अलग-अलग मत आ गए थे, लेकिन इसकी रिपोर्ट में क्या हुआ, इंग्लिश को प्रेफरेंस दिया गया। सो ये मैकालेज मिनट्स कहा जाता है, ठीक है, या डाउनवर्ड फिल्टरेशन पॉलिसी भी कहा जाता है। इसको और एक्सपेंड करके हम पढ़ेंगे जब हम मैकाले के बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। अभी मैं लॉर्ड विलियम बेंटिक को पढ़ा रहा हूं, उसके इंपॉर्टेंट इवेंट बता रहा हूं, ठीक है। और क्या हुआ, Abolition of discrimination on government job. ये तो बात भैया सिर्फ नाम के लिए लिखित है कि डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा सरकारी नौकरी वगैरह पे, हाँ, ऐसा क्या नहीं था, जात पात, हाँ, उससे कोई मतलब नहीं था क्या, बिल्कुल मतलब था। वही ये सिर्फ लिखा है कि एबोलिश कर दिया गया, मतलब जात पात नहीं मानते थे, कोई जॉब कोई सी जात का हो उसको मिल जाएगी, ऐसा नहीं था। उसमें भी सिस्टम था, देखा जाता था जात पात को, क्या वही लोग देखते थे ये कौन सी जात का है, इसको हाँ ये पद दिया जाएगा, इसको ये मिला जाएगा। तो ये तो बात सिर्फ कागज में है, हालांकि इसके टाइम में ये बोला ही जाता है कि डिस्क्रिमिनेशन नहीं होता था गवर्नमेंट जॉब पे, ठीक है। चार्टर्ड एक्ट आया था 1833 का, 1833 के चार्टर्ड एक्ट के ही तो अंडर क्या हुआ था, गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल की पोस्ट को क्या कर दिया गया था, governor general of India कर दिया गया था, ठीक है ना, ये तो पता ही होगा, थर्ड चार्टर्ड एक्ट, ठीक है ना।
उसके बाद जिसने, और बात बता दूं, जिसने मेरा पॉलिटी का सीरीज नहीं देखा है वो प्लेलिस्ट में जाके देख ले। चार्टर्ड एक्ट की जो भी इंपॉर्टेंट इवेंट्स हैं मैंने उसमें और बताया गया है, ठीक है। एक तो इसमें यही बताया गया है चार्टर्ड एक्ट में कि तो इन लोग ने एजुकेशन के लिए क्या एक लाख रुपए की घोषणा की पूरे इंडिया में देने की। अब बताइए पूरे इंडिया में, कलकत्ता में ही कई हजारों कई लाखों स्कूल थे, तो वो कैसे काम चल जाता, कैसे काम चल जाता? हजार लाख रुपए की घोषणा करी थी, फिर लेकिन इसको बढ़ाया गया बाद में, ठीक है ना। फिर और बता दूं इसमें first time tea garden was planted in Assam, पहली बार इसी के समय में टी गार्डन को प्लांट किया गया था आसाम में, ठीक है। और first medical college was set up in Calcutta 1835 में, मेडिकल कॉलेज भी सेटअप करा गया कलकत्ता में, ठीक है, 1835 में पहला मेडिकल कॉलेज। क्वेश्चन आ जाते हैं इसलिए इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, ठीक है। उसके बाद maximum annexation of state in his period, सबसे ज्यादा कब्जा इसी के समय में करा गया था, चाहे वो मैसूर हो, दुर्ग हो, अंग्रेजों ने सबसे ज्यादा कब्जा कर लिया था लगभग लगभग इंडिया पे, इसी लॉर्ड विलियम बेंटिक के टाइम पे ही, जब ये गवर्नर था, गवर्नर जनरल था इंडिया का, ठीक है। तो ये तो रही लॉर्ड विलियम बेंटिक के बारे में। अब जो इंपॉर्टेंट इससे रिलेटेड फोटोज हैं आप देख लेंगे, मैं डालते रहूंगा, ठीक है। नेक्स्ट आ जाता है चार्ल्स मेटकैल्फ। चार्ल्स मेटकैल्फ ये क्या हुआ था, जब लॉर्ड विलियम बेंटिक चला गया था सो पोस्ट खाली थी, तो एक्टिंग, एक्टिंग गवर्नर जनरल के तौर पे इसको रखा गया था 1835 से 1836 एक्टिंग गवर्नर जनरल के तौर पे, ठीक है। इसकी एक इंपॉर्टेंट इवेंट है, मैं बता दूं, remove restriction of press from censor board, यानी प्रेस पे जो क्या पहले क्या था, पत्रकार लोग अगर न्यूज़पेपर में कुछ छाप रहे हैं तो क्या है वो रेस्ट्रिक्ट था कि अपनी मर्जी से अपने हिसाब से, मानो मैंने आज क्या है, मैं फोर्थ, फोर्थ, फोर्थ पिलर में आता है, ठीक है, प्रेस हमारी आजादी है, प्रेस की ये आजादी है, वो कुछ भी छाप कर सकता है। लेकिन उस समय ऐसा नहीं था, अगर कोई पॉलिटिशियन के बारे में या कोई वहां पे उसके बारे में, सोल्जर के बारे में या गवर्नर जनरल के बारे में कुछ छाप देते थे तो इनको क्या सजा मिल जाती थी। तो इसने क्या रेस्ट्रिक्शन हटा दिया, ठीक है, रेस्ट्रिक्शन हटा दिया, इसलिए लिबरेटर ऑफ इंडियन प्रेस भी इसको कहा जाता है। क्या कहा जाता है? लिबरेटर ऑफ इंडियन प्रेस। क्या कहा जाता है? भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता या भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता कहा जाता है, या liberator of Indian press. Question ये आया हुआ है कई बार, ठीक है। नेक्स्ट है लॉर्ड ऑकलैंड, ये भी इंपॉर्टेंट गवर्नर जनरल है, 1836 से 42। इसके बाद क्या हुआ, जो जीटी रोड को इसने मेंटेन करा, मरम्मत करी एक तरीके से मैं बता दूँ। जीटी रोड का निर्माण सबसे पहले किसने करा था? कलकत्ता से दिल्ली शेरशाह सूरी ने करवाया था, ठीक है। सो उसकी मरम्मत कराई थी पहली बार जिसने, वो यही था, कौन? लॉर्ड ऑकलैंड, ठीक है। इसी के समय में एंग्लो अफगान वॉर भी हुआ था 1839 से 42, अफगान और एंग्लो के बीच में, ठीक है। तो इसको ध्यान रखेंगे। और इसी वॉर एक कारण बना जिसके लिए इसको most unsuccessful governor general of India भी कहा जाता है। जब मैं वॉर के बारे में पढ़ाऊंगा आपको, चाहे वो अफगान वॉर हो, मराठा, मराठा तो नहीं, और दूसरा वॉर होगा, बर्मीज वॉर होगा, नेपालीज वॉर होगा, तो इनको उसमें कवर करूंगा, ठीक है। मराठा वॉर तो एक सेपरेट कवर करूंगा, सो उनमें आपको डिटेल में इसको बताया जाएगा। उसके बाद तो क्या हुआ, इस वॉर के ही कारण अनसक्सेसफुल कहा गया। Next, Bombay Madras medical college establish. Bombay में, मद्रास में, जो आज मुंबई और चेन्नई वगैरह कहा जाता है, उसमें क्या हुआ, मेडिकल कॉलेज की स्टेब्लिशमेंट करी, स्थापना करी, इसी के समय पे हुई। तो और एक और बात, एक इंपॉर्टेंट बात इसमें ये बता दूं, एजुकेशन पॉलिसी से रिलेटेड जो डॉक्टर की पढ़ाई, डॉक्टर की पढ़ाई पढ़ने के लिए, मेडिकल साइंस की पढ़ाई कर, करने के लिए फॉरेन कंट्री जाना चाहते थे, तो इसके समय पे वो अलाउ कर दिया गया, ठीक है। वो फॉरेन कंट्री में जाके मेडिकल की पढ़ाई कर सकते थे जो भी इंडियंस, ठीक है। सो पहले ऐसा नहीं था। तो ये तो रहे कुछ, अभी आगे और देखते हैं नेक्स्ट स्लाइड में। हाँ, तो देखिए अब नेक्स्ट स्लाइड में कुछ और लिखे हैं मैंने यहाँ पे गवर्नर जनरल, उनको देख लेते हैं। लॉर्ड एलनबर्ग 1842 से 44, ठीक है, इनका कार्यकाल था। क्या हुआ था इस समय, चार्ल्स नेपियर ने क्या सिंध को मर्ज कर लिया था, किसमें, ब्रिटिश इंडिया में 1843 में। मोस्ट इंपोर्टेंट बात है, इसको ध्यान रखना। दास प्रथा जो थी, दास सिस्टम एबोलिश्ड, बंद कर दिया गया था इसमें, इसके लिए एक अलग से एक्ट बना दिया गया था। एक्चुअली में दास प्रथा क्या थी, ये दास प्रथा सिर्फ भारत में ही नहीं थी, मैं ये बता दूं, ये काफी साल पहले से, बहुत समय से क्या था, ये दास प्रथा हमारे भारत में तो थी, एशिया में, अफ्रीका में, अमेरिका में ये शुरू से रही है। ये बहुत ही क्रूर प्रथा कह सकते हैं, ठीक है। सो इस प्रकार की प्रथा जो थी भारत में, गवर्नर जनरल जब ये बने, सो इसको क्या इस समय बंद कर दिया गया है। इसके लिए कई नियम पारित कर दिए गए, ठीक है।
उसके बाद दूसरा था लॉर्ड हार्डिंज फर्स्ट, ध्यान रखेंगे फर्स्ट है लॉर्ड हार्डिंज फर्स्ट, क्योंकि एक वाइसराय भी बने हैं, उस हार्डिंज सेकंड है, उनके बारे में हम जब वाइसराय कवर करेंगे तब बात करेंगे। फिलहाल लॉर्ड हार्डिंज फर्स्ट 1844 से 48 का कार्यकाल रहा। क्या क्या हुआ यहाँ पे? Abolished human sacrifice. Human sacrifice से मतलब क्या लेना है यहाँ पे? नरबलि। नरबलि क्या होती है मैं आपको बता दूं, एक तो होती है वो एक क्रिया होती है नरबलि, जिसको आज पूजा वगैरह करके बलि देना, एक वो होती है, ठीक है, काला जादू टाइप वाली नरबलि। लेकिन यहां जो नरबलि की मैं बात कर रहा हूं उसमें क्या होता था, जो बुजुर्ग होता था किसी फैमिली में कोई बुजुर्ग है, तो उसका परिवार वाले क्या कर रहे हैं, उसे कोई पानी के समुद्र के किनारे या नदी में ले जा रहे हैं और वहां पे उसे डुबो दे रहे हैं, या वहीं जब तक मर नहीं जाता या उसको वैसे ही छोड़ के आ जा रहे हैं। तो ये एक तरीके से नरबलि थी, बुजुर्गों के लिए थी, लेकिन थी तो ये नरबलि। सो इसके लिए भी नियम पारित करे गए, इसके ऊपर एक्ट लाया गया और इसको समाप्त कर दिया गया, abolished human sacrifice. Next, first Anglo Sikh war भी हुआ था, ब्रिटिश और सिखों के बीच में युद्ध हुआ था 1845 से 46। इसको जब हम वॉर कवर करेंगे एंग्लो सिख वॉर, तो उसमें हम अच्छा से इसके बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। अभी हम इवेंट याद रखें कि किसके समय में क्या हुआ था, लॉर्ड हार्डिंज, ताकि जब हम वॉर वगैरह पढ़े तो हमें धीरे से ये रिकॉल वहां ये उसके समय में हुआ था, किसके, इस गवर्नर जनरल के समय में हुआ था, ठीक है। अब मोस्ट इंपोर्टेंट पार्ट आ जाता है, जो गवर्नर जनरल है कौन, इंडिया का लॉर्ड डलहौजी, मोस्ट इंपोर्टेंट है। इसमें देखिए कई बातें लिखी हैं, इसने कई रिफॉर्म्स करे, ठीक है, उनके बारे में हम डिस्कस करेंगे। सबसे मोस्ट इंपोर्टेंट देखिए डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स, हड़प नीति जिसको कहते हैं, एक इसके लिए तो इसको जाना जाता है, मैं ये पहले बता दूं। क्या सिर्फ इसी के कारण इसको गलत नहीं ठहराया जा सकता, क्योंकि इसने कई रिफॉर्म्स भी करे हैं और वो ऐसे रिफॉर्म हैं जो आज भारत में हम उनका यूज भी कर रहे हैं और वो हमेशा करते भी आएंगे और वो बहुत महत्वपूर्ण भी हैं। अभी मैं डिस्कस करता हूं। देखिए डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स पहले तो मैं बता दूं ये था क्या। सपोज कर लीजिए मैं इस एरिया का महाराज हूं, ठीक है, शादी हो गई मेरी, युद्ध में या कैसे भी मेरी मृत्यु हो गई, ठीक है, उसके बाद मेरी पत्नी के कोई संतान नहीं, ठीक है ना, सो जेनेटिकली क्या कोई मेरा सन नहीं हुआ, यानी जेनेटिकली मेरा कोई सन नहीं हुआ, उसने एडॉप्ट कर लिया, मेरी मिसेस ने, मान लीजिए, ठीक है, एडॉप्ट कर लिया, तो वो जो एडॉप्टेड सन है या दत्तक पुत्र कह लो, ठीक है ना, सो वो उस मेरी जो एम्पायर है, मेरा जो किंगडम है, उसका वारिस नहीं कहलाएगा। वो सिर्फ नाम मात्र के लिए वारिस था, यानी ऐसे एम्पायर किसके अंदर आ जाएगा, ब्रिटिश कंपनी के अंदर आ जाएगा, यानी वो डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के अंतर्गत क्या करेगी, ब्रिटिश हड़प नीति के अंतर्गत वो ब्रिटिश टेरिटरी में शामिल कर लेगी वो एम्पायर को। सो एक ये नियम लाया था डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स, कब, लॉर्ड डलहौजी ने। सो ठीक है, ये था जिसमें अब मैं बता देता हूं कई शामिल थी, जैसे सतारा 1848 में इसको ब्रिटिश प्रेसिडेंसी में शामिल कर लिया गया। जैतपुर 1849 में, ये आते हैं ऑर्डर भी पूछ लेता है इसलिए ध्यान देंगे। 1848 में, 1849 में जैतपुर, संबलपुर, संबलपुर 1849 में, ठीक है, उदयपुर 1852 में, झांसी मोस्ट इंपोर्टेंट रानी लक्ष्मीबाई, सब लोग जानते हैं, मूवी देखी होगी, फिर सीरियल भी देखा होगा, सब लोग समझते हैं, ठीक है ना। सो झांसी की रानी 1853, नागपुर 1854, ठीक है, एंड अवध 1856। सो ये कुछ रीजन रहे जिसको क्या डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के मद्देनजर क्या कर लिया, हड़प लिया गया, हड़प नीति के तहत, ठीक है। हालाँकि बचाने की बहुत ज्यादा कोशिश रही, जैसे कि रानी लक्ष्मीबाई, काफी स्ट्रगल रहा। आप, हम इसको एक अच्छा सा चैप्टर में कवर करेंगे अलग से रानी लक्ष्मीबाई को, ठीक है। सो लॉर्ड डलहौजी में यही एक डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स अगर कहूं तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट इवेंट बन जाता है, क्वेश्चन भी आ जाता है इससे। तो एक कारण भी यही था रिवॉल्ट ऑफ 1857, मतलब विद्रोह जो सत्तावन, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, ग्रेट विद्रोह जिसको कहते हैं। सो ये बहुत बड़ा कारण था, ये भी एक बहुत बड़ा कारण था डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स की वो क्रांति होने का, ठीक है ना। तो दूसरी बात मैं बता दूँ, सेकंड एंग्लो सिख वॉर भी हुआ था। फर्स्ट एंग्लो सिख वॉर वहाँ हुआ था, सेकंड एंग्लो सिख वॉर यहाँ हुआ था। और इसी में क्या हो गया था, अब मैं आपको दो तीन चीज बता देता हूँ।
सेकेंड एंग्लो सिख वॉर जब हुआ था, सो यहाँ लिखा है मैंने, हाँ देखिए, सिक्किम, पंजाब और बर्मा। एंग्लो सिख वॉर हुआ तो यहाँ पे सिक्किम कब हुआ? जब नेपाल, नेपालीज वॉर हुआ, उसके बाद इसको क्या मर्ज कर लिया गया ब्रिटिश इंडिया में 1850 में, सिक्किम को, पंजाब को 1852 में, बर्मा को 1852 में। और बर्मा का जो एंग्लो बर्मीज वॉर था 1852 में क्या कर रखा, इसमें तीन वॉर हुए थे ना, मैंने बताया कवर इसको करेंगे हम। और बाकी 1852 के बाद 1935 गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट आया, वहां तक इसको ये इंडिया के टेरिटरी में आ रहा था, किसके, ब्रिटिश इंडिया के टेरिटरी में। लेकिन उसके बाद गवर्नमेंट ऑफ इंडिया 1935 के बाद इसको अलग कर दिया गया, अलग हो गया ये। उसके बाद यहां पे आ जाते हैं, इसके कुछ रिफॉर्म्स थे, अच्छी बातें जो आज तक सिर्फ डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के कारण नकार ली जाती हैं, उसको थोड़ी समझ लेते हैं। गंगा कैनल बिल्ड करी गई, ठीक है। आर्मरी मेरठ में स्टेब्लिश करी गई, तोपखाने वगैरह मेरठ में स्थापित करे गए। अब तो ज्यादा इंपॉर्टेंट बात है, अब देखिए आइए, railway line started Bombay Thane 1853 में। 1853 में क्या हुआ, रेलवे लाइन को स्थापित कर दिया गया बॉम्बे से थाने, पहली रेलवे लाइन, ध्यान रखना। तो मैं ये बता दूं, रेलवे लाइन हालांकि नाम सिर्फ ये था कि जनता के लिए या इंडियन के लिए, लेकिन एक्चुअल में इसका पर्पस कुछ और ही था, ताकि ब्रिटिश आर्मी को धीरे धीरे क्या पूरी इंडिया में डिप्लॉयड कर दिया जाए, आर्मरी में कोई दिक्कत नहीं आए, वो जल्दी जल्दी पहुंचा दिया जाए। तो ये कुछ उनकी ही नीति थी और उन्हीं के फायदे के लिए रेलवे इसलिए लाए थे। हालांकि अब तो फायदा हम भी उठा रहे हैं और सभी उठाते हैं। Next, post office act, post office act लाया 1854 में, ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट है। पोस्ट ऑफिस टिकट स्टार्ट कर दिए गए थे, ठीक है। First telegraph line from Calcutta to Agra 1853 में, ये भी ध्यान रखेंगे, पहली टेलीग्राफ लाइन 1853 में कहां से, कैलकाटा टू आगरा स्टार्ट करी गई थी। Stabilise engineering college in Roorkee 1847 में, रुड़की में क्या करा था स्थापित इंजीनियरिंग कॉलेज, ठीक है। उसके बाद stabilise PWD public work department, ठीक है, इसकी भी स्थापना कर दी गई। देखिए कितनी बात है, रेलवे हो गया, पोस्ट ऑफिस हो गया, टेलीग्राफ हो गया, इंजीनियरिंग कॉलेज हो गया, पीडब्ल्यूडी हो गया। तो देखिए ये क्या है, ये सब एक तरीके से रिफॉर्म्स ही तो हैं, सुधार ही तो हैं, ठीक है। ये मर्ज मैं बता चुका हूं अभी। अब एक इंपॉर्टेंट बात आ जाती है, यहां पे एक इवेंट है वुड्स डिस्पैच। देखिए धीरे धीरे, इससे पहले हमने पढ़ा था मैकालेज के बारे में जो मैकालेज मिनट था, ठीक है, उसको हमने पढ़ा था, और जो चार्टर्ड एक्ट आया था उसको हमने पढ़ा था। उसमें क्या था, एक लाख रुपए एजुकेशन दिया गया था। और मैकाले मिनट में क्या पढ़ा था हमने कि जो एजुकेशन इंग्लिश की स्पेशली अगर मैं बात करूं वो सिर्फ चुनिंदा लोगों को दिया जाएगा, ठीक है, सबको नहीं, और वो चुनिंदा लोग आगे लोगों को पढ़ाएंगे, ये था, मतलब सबको नहीं मिलेगा। और कारण क्या था, वो क्यों एजुकेशन इंग्लिश की दे रहे थे उस समय, ताकि अपने ऑफिस में अगर वो इंडियन है, इंग्लिश नहीं जानेगा तो उससे कम्युनिकेट कैसे करेंगे। सो एटलीस्ट क्लर्क वगैरह की अगर पोस्ट मिल रही है तो उसको कम से कम इतनी तो इंग्लिश आए ताकि वो आपस में कम्युनिकेट कर सके। इसलिए एक कारण था, मैं बताऊं मैकाले मिनट का। लेकिन वुड्स डिस्पैच आया, इसको कहा जाता है Magna Carta for English education कह लो या फॉर एजुकेशन कह लो। मैग्ना कार्टा क्यों कहा जाता है, क्योंकि ये इनिशियल स्टेज था जो इंग्लिश एजुकेशन की रिफॉर्म के लिए या एजुकेशन की रिफॉर्म के लिए वुड्स डिस्पैच जब आया था। इसमें कई बातें हैं, थोड़ा सा मैं फोकस करके बता देता हूं। राइट ऑफ एजुकेशन थी, ठीक है, क्या थी इसमें, देखिए जो प्राइमरी एजुकेशन है उसमें तो वर्नाकुलर लैंग्वेज का यूज किया जाए, ये बात बोली गई। वर्नाकुलर लैंग्वेज मींस जो भी लोकल प्राइमरी स्कूल है तो लोकल लैंग्वेज का यूज करा जाए, हिंदी, उड़िया, जो भी लोकल एरिया। तो डिस्ट्रिक्ट वाइज कई लोकल, कई प्राइमरी स्कूल के भी स्टेब्लिशमेंट हुआ, ठीक है। हायर सेकेंडरी स्कूल हैं उनमें इंग्लिश का प्रावधान बनाया गया कि इंग्लिश पढ़ाई जाए। और इसी के वुड्स डिस्पैच में कई बातें और कही गई। इसमें यह भी कहा गया कि यूनिवर्सिटी का भी निर्माण करना चाहिए हायर एजुकेशन के लिए। बॉम्बे, मद्रास और कलकत्ता में स्थापना की बात करी गई, हालांकि यहां पे बात करी गई और 1857 में वहां पे बनी। 1857 में किसके कार्यकाल में, इसके बाद जो आ रहे हैं लॉर्ड डलहौजी के बाद कैनिंग, ठीक है, उसके कार्यकाल में। तो ये तो था वुड्स डिस्पैच। अगर आप करेंगे इसको स्पेसिफिकली वुड्स डिस्पैच को भी मैं बहुत अच्छा से सेपरेट भी बना सक, बता सकता हूं, ठीक है। तो फिलहाल ये एजुकेशन के ऊपर था, इसलिए इसको मैग्ना कार्टा कहा जाता है। तो ये क्वेश्चन बनते हैं सर, इसलिए बताया है, ठीक है। मेन ऑफिस ऑफ मिलिट्री, देखिए मिलिट्री का भी जो इनका ब्रिटिश मिलिट्री थी उसका भी ऑफिस बना दिया गया था शिमला में, समर कैपिटल भी उसको कहा जाता था, शिमला को बना दिया गया। और एक जगह है डलहौजी हिमाचल प्रदेश में, आज भी आप जानते हैं इसी के नाम पे दिया गए थे डलहौजी, ठीक है। सो ये तो रहे आज के गवर्नर जनरल। अभी मैं लॉर्ड कैनिंग भी नहीं करा रहा हूं, मैं इसलिए बता दे रहा हूं लॉर्ड कैनिंग इसलिए नहीं करा रहा हूं क्योंकि गवर्नर जनरल ऑफ लास्ट था वो इंडिया का, लेकिन क्या था, वाइसराय भी तो था, फर्स्ट वाइसराय, ठीक है ना। सो, इसलिए जब मैं वाइसराय की सीरीज लाऊंगा, वाइसराय को कवर कराऊंगा, तब मैं लॉर्ड कैनिंग के बारे में वहां पे पढ़ाऊंगा, ठीक है। सो, आज की क्लास आपको कैसी लगी आप कमेंट में बता सकते हैं, ठीक है। और आज के लिए थैंक यू, धन्यवाद। और प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिए। देखिए किसी को एजुकेशन अगर हम एजुकेट कर रहे हैं तो एटलीस्ट उसको फायदा तो होना चाहिए ना, ठीक है ना। So please like share subscribe, और अगर कुछ दिक्कत समस्या या कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो कमेंट कर दीजिए, ठीक है। सो थैंक यू एंड जय हिंद।